<laughs> ये है मेरी प्यारी दादी। Hi everyone, I am back with another vlog. आज का व्लॉग बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। मैं अपने बगीचे में आपको घुमाने वाली हूँ, मैं आपको दिखाने वाली हूँ मेरे बगीचे में कौन कौन सा पेड़ है जो मैं बचपन में लगाई थी एंड अभी उसमें बहुत सारा फल आता है। तो मुझे तो इस जगह से बहुत प्यार है, बहुत अटैचमेंट है। I am sure आप में से भी बहुत सारे लोगों को होता होगा, अपने जगह से किसको नहीं प्यार होता है। तो मैं बस अपना बचपन का मेमोरी ताज़ा करने के लिए अपने गार्डन में जाती हूँ। जब भी मैं आती हूँ मैं सबसे पहले अपने बगीचे में जाती हूँ, अपने सारे पेड़ पौधों से मिलती हूँ, उनसे बातें करती हूँ। सुनकर थोड़ा अजीब लगता होगा बट यस, मैं अपने पेड़ पौधे जो भी मैं बचपन में लगाई थी मैं उनसे बातें करती हूँ। बचपन से ही मेरी आदत है, मैं पेड़ पौधे के साथ बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करती थी, इसलिए मुझे एक अलग लेवल का अटैचमेंट हो गया है। एंड अभी तो मैं लिटरली घर आने का वेट करती हूँ। उसमें मेरा एक ये भी रीज़न होता है कि मुझे अपने पेड़ पौधे से मिलना है। तो चलो जल्दी से मैं आपको अपना बगीचा, अपना गांव दिखाती हूँ। आज मैं अकेले नहीं घूम रही हूँ, मेरे साथ इस बार मेरा बच्चा ईवू भी मेरे साथ घूम रहा है, तो मैं उसको भी दिखाऊंगी। तो अभी यहाँ पे डेली शाम में मम्मी, दादी, चाची लोग सब लोग जाती हैं इवनिंग वॉक के लिए। काफ़ी अच्छा लगता है, खुला खुला फील होता है। तो अभी तो मैं यहाँ पे 3 दिन हो गया मुझे आए हुए। मैं संडे को आई थी बट आते ही मैं बीमार पड़ गई। बहुत प्लान्स था मेरे माइंड में, मैं ये करूँगी, मैं वो करूँगी। मैं लिटरली हर जगह से ऑफ लेकर आई हूँ। मैं ना कोई वीडियो बना रही हूँ, ना ऑफिस का काम कर रही हूँ। हर जगह से मैं छुट्टी लेकर आई थी कि मैं पूरा टाइम एंजॉय करूँ। बट बोलते हैं ना, हम जो प्लान करते हैं वैसा कुछ होता नहीं है। एंड 2 दिन में मेरी हालत इतनी ख़राब हो गई थी, 2 रात कंटिन्यूस मुझे फीवर आ रहा था, बॉडी पेन हो रहा था। आज मैं थोड़ा सा बेटर फील अभी कर रही हूँ। आज भी पूरा दिन तक मुझे कुछ अजीब सा ही फील हो रहा था।
ओके, तो अभी मैं अपने घर से निकल गई हूँ एंड मेरे घर के सामने ना बस फील्ड है, मतलब खेत है, बिल्कुल ही खाली सा खेत। इसमें कुछ भी खेती वगैरह नहीं होता है, बट आपको बहुत सारा मैंगो ट्री देखने को मिलेगा। इसके अलावा और भी कुछ पेड़ देखने को मिलेंगे जैसे शीशम का, बरगद का, बट वो बहुत कम है। सबसे ज़्यादा कुछ है तो ये है मैंगो ट्री का। हर जगह मैंगो ट्री देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे सब लोग अपनी गाड़ी को पार्क करते हैं एंड आज मुझे मिला एक न्यू छोटू सा क्यूट सा फ्रेंड। तो चलो सबसे पहले इससे मिलते हैं, आपको भी मिलवाती हूँ एंड then आगे बढ़ते हैं एंड आगे मैं दिखाऊंगी और क्या क्या है। तो अभी मैं अपने घर से अपने बगीचे के लिए निकल गई हूँ। तो अभी मैं आपको लेकर चलूँगी अपने बगीचे में। तो ये रास्ते में जो थोड़े बहुत पेड़ दिख रहे हैं वो मैं आपको दिखा दे रही हूँ। एंड यहाँ पे मम्मी और ईवू आगे ही निकल गए हैं, तो उनको भी मैं कैचअप करूँगी। एंड यहाँ पे देखो यार कितने सारे मैंगो हैं, लिटरली देखकर इतना मन खुश होता है ना, बहुत अच्छा लगता है देखकर। पूरे खेत में आपको बस मैंगो ट्री ही देखने को मिलेगा एंड सारे पेड़ में इतने सारे मैंगो। <clears throat> मुझे मैंगो बहुत ज़्यादा पसंद है <clears throat> but जब मैं यहाँ थी तब मैंगो कच्चे थे तो तोड़ नहीं सकते। इसके बाद अभी मेरा जो बगान है वो आने ही वाला है, अभी मैं आपको उसमें लेकर चलूँगी। एंड यहाँ पे एक और खेत दिखा है, इसमें भी मैंगो ट्री है एंड you can see.
ये रहा ईवू अपनी नानी के साथ।
तुरो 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 तुरो
ए मैंगो मैंगो। ईवू तुम देखा था मैंगो ट्री?
एने है नीचे देखो
ये देखो,
ताकि ना ऊपरे ले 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 देख देखो ना रे देख
ये देखो ईवू, ये पेड़ मैं लगाई थी। इसको डर लग रहा है क्या? डर लग रहा है। अरे देख लिया, देख लिया, देख लिया।
तुरा हाँ
वाह वाह।
दूरी पड़ल है तुरा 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 छोड़ दी के।
नहीं अभी छोटा है मैंगो, अभी छोटा है ना, रहने दो अभी। अरे वाह।
ये रहा मेरा मैंगो ट्री का फल जो मैं और मेरे दादाजी लगाए थे जब मैं बहुत छोटी थी, तो मैं उनके साथ जाती थी इसमें पानी डालने। एंड अभी देखो जब फल खाने का टाइम आया तब से मैं बाहर ही रह रही हूँ, तो मैं ज़्यादा यहाँ पे मैंगो वाले सीज़न में नहीं पहुँच पाती हूँ। एंड अभी हूँ तो अभी ये काफ़ी छोटा है, अभी इसको नहीं खा सकते, बहुत ही कच्चा है, बट कोई नहीं, बहुत अच्छा लगता है अपना लगाया हुआ पेड़ में अगर फल आए तो। देखते ही देखते साल महीने दिन कैसे गुजर जाते हैं पता ही नहीं चलता है। बट बहुत अच्छा लगता है मुझे यहाँ पे आकर, यहाँ आकर मुझे जो सुकून मिलता है ना, मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। ये फूल का जो पेड़ है ये मैं और मेरी दादी लगाए थे। ये भी मुझे याद है बरसात के दिन में हम लोग ये लगाए थे, काफ़ी बड़ा हो गया। एंड एक और मैंगो ट्री है, ये भी काफ़ी बड़ा हो गया है। ये भी सारे मैंगो ट्री हम लोग साथ ही में लगाए थे, मैं और मेरे दादाजी, जब मैं बहुत छोटी थी। एक तो मैंगो ट्री बीच में लगा होगा। एंड ये कटहल का पेड़ कब लगा मुझे याद नहीं है, बट इसके साथ मेरा ये मेमोरी है कि जब मैं स्कूल से आती थी ना तो मैं बहुत ज़्यादा थक जाती थी और मैं स्कूल साइकिल से जाती थी। गर्मी के टाइम में मैं सबसे पहले आकर अपने बगान में रेस्ट करती थी, साइकिल को यहीं पे पार्क करके। एंड then मैं इस ये वाले पेड़ पे चढ़ जाती थी। ये जो स्टोरी है ना बहुत इंटरेस्टिंग है एंड ये मैं कभी नहीं भूल सकती हूँ। तो इस तरीके से ये कटा हुआ रहता था एंड मेरा स्कर्ट इसमें फंस गया था जब मैं उतर रही थी एंड मैं हवा में ऐसे लटक रही हूँ, स्कर्ट इसमें फंसा हुआ है, अगल बगल में कोई नहीं था, बहुत चिल्ला रही थी, ऐसा लग रहा था हनुमान जी बन गई हूँ, बिल्कुल ही हवा में तैर रही थी। फिर मैं ज़ोर से अपने ड्रेस को खींची तो ड्रेस मेरा फट गया, स्कूल वाला स्कर्ट, और मैं धड़ाम से नीचे गिर गई। बहुत चोट लगा था मुझे, फिर भी मैं उठाकर अपना साइकिल और बैग रोते रोते घर गई। तो ये था मेरा इस कटहल वाले पेड़ के साथ का मेमोरी। ऐसा गिरी थी ना भाई, लाइफ टाइम याद रहेगा। उसके बाद मैं उस पेड़ पे नहीं चढ़ी। एंड ये जो मैंगो ट्री है इस पे तो आराम से चढ़ जाते हैं, बहुत ही छोटा है। तो यहाँ का जो मेमोरी है ना मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं जब भी टेंशन में होती थी या फिर मुझे कुछ स्कूल का पढ़ाई भी करना होता था ना, कुछ याद करना है, घर में डिस्टर्बेंस हो रहा है, तो मैं यहाँ आके पढ़ने लग जाती थी। काफ़ी अच्छा लगता था मुझे। एंड पहले तो यहाँ पे ना बहुत जब हम लोग इसको काफ़ी मेंटेन करके रखते थे, बहुत सारे पेड़ पौधे फूल पत्ती और भी कुछ था, बट अभी धीरे धीरे इतना कोई ध्यान नहीं देता तो बिल्कुल ही खाली सा लग रहा है। अभी मैं अपने बगान से निकल गई हूँ एंड ये सामने जो आपको बस रास्ता दिख रहा है इसमें हम लोग जाते हैं मॉर्निंग इवनिंग वॉक करने। काफ़ी मज़ा आता है, बहुत ही क्लोज टू नेचर फील होता है, बहुत अच्छा लगता है। नेचुरल बर्ड्स का साउंड इतना अच्छा लगता है ना, कान को बता नहीं सकती हूँ। प्लस मॉर्निंग और इवनिंग में जो सनराइज़ और सनसेट देखने को मिलता है उसकी तो बात ही अलग है। इतना प्यारा दिखता है ना यहाँ से व्यू बहुत अच्छा लगता है। लिटरली मुझे बहुत बहुत मज़ा आता है यहाँ पे।
ईवू
एंड मैं जब भी घर जाती हूँ मैं अपने बगीचे में, अपने खेतों में घूमना पसंद करती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है।
मज़ा आ रहा है, मज़ा।
एंड अभी आप देख लो, अभी 6 बज रहा है एंड कितना प्यारा सनसेट है ये। मतलब अभी का टाइम हमारा इतना ज़्यादा बिजी हो गया कि कहाँ ही इतना प्यारा दिन देखने को मिलता है। अब तो एक बिल्डिंग के अंदर कब सुबह से शाम हो जाता है पता भी नहीं चलता है। बट जब आप अपने घर जाते हो, अपने गांव में जाते हो, तो पूरा दिन आप खुल के जीते हो। वो जो लाइफ होती है ना उसको कोई कंपैरिजन ही नहीं है। तो बस यही है मेरा छोटा सा प्यारा सा गांव। छोटा सा नहीं, बहुत बड़ा है। सारा घर वगैरह जो है वो पीछे की साइड है। एंड ये आगे मेरे घर के आगे तो बस खेत ही खेत है। आने वाले दिनों में ये भी सारा फुल हो जाएगा। अभी धीरे धीरे करके बहुत कुछ इधर बन रहा है। तो यहाँ पे बहुत सारे फैक्ट्री, स्कूल्स, कॉलेजेस ऑलरेडी बहुत सारे बन चुके हैं। अभी बस थोड़ा बहुत ही स्पेस देखने को मिलता है जो मैं आपको दिखा रही हूँ। पहले तो बहुत ज़्यादा था, बट अभी जैसे जैसे मैं जाती हूँ ना, जितनी बार जाती हूँ हर बार मुझे कुछ ना कुछ चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो इस बार मैं ज़्यादा कुछ नहीं घूम पाई। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Till the time, bye bye, take care, be safe.